नमस्कार। राज्य सरकार के कामकाज पर निगरानी रखना किसी भी समाचार पत्रिका की जिम्मेदारी हो सकती है और दस्तक के जरिए हम इस जिम्मेदारी को पूरा करने का प्रयास कर रहे हैं। मगर इसके लिए जरूरी है कि जहां सरकार के अच्छे कामों को शाबाशी मिले, वहीं उसके कार्यक्रमों में विसंगतियों पर पूरी नजर रखी जाए। मगर ये काम आप सबके सहयोग के बिना संभव नहीं है। इस आशा के साथ प्रस्तुत है दस्तक का तीसरा अंक।
सत्ता में निचले स्तर तक आम आदमी की भागीदारी के लिए मध्य प्रदेश एक बार फिर लोकतंत्र की किताब में एक महत्वपूर्ण अध्याय लिख रहा है। पिछले दिनों पंचायत चुनावों के बाद अब पहली बार पूरे राज्य में एक साथ नगरपालिका और निगमों के चुनाव नवंबर में होने वाले हैं। राज्य में बारह साल बाद इन संस्थाओं को फिर से जनप्रतिनिधि मिलेंगे।
राज्य की तीन सौ पैंसठ नगर पालिकाओं में, जिसमें नगर निगम, नगर पालिकाएं और छोटी नगर पालिकाएं जिन्हें हम नगर पंचायत कहते हैं, इन सब के एक साथ चुनाव होंगे।
साहब मैं welcome करता हूँ गवर्नमेंट का, गवर्नमेंट ये काम अच्छा कर रही है।
कई साल हो गई, उसके बाद में तो कोई चुनाव हुआ ही नहीं है। गवर्नमेंट अपनी तरफ से एक वहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटिव बिठा देते हैं और हम म्यूनिसिपैलिटी से काम कराते हैं, और म्यूनिसिपैलिटी क्या काम करती है वो तो हम सब देखते ही हैं।
नगर पालिकाओं के चुनाव अलग अलग समय पर अलग अलग जिलों में होते थे। वस्तुतः होते क्या थे कि चुनाव नियमित तौर पर होते ही नहीं थे। दस साल, बारह साल, पंद्रह साल, बीस साल, ऐसे लंबे लंबे समय से कई नगर पालिकाएं हमारे ही राज्य में अधिक्रमित हैं और यही स्थिति पूरे देश की विभिन्न नगर पालिकाओं की है। तो ये एक ऐसा मौका है जब सबके चुनाव एक साथ होंगे।
एक दशक से भी ज्यादा वक्त से इन संस्थाओं में सरकारी अफसर प्रशासकों के रूप में काम कर रहे हैं और आलम यह है कि अधिकतर शहर कूड़े के ढेर में बदले नजर आते हैं। पालिकाओं और निगमों पर करोड़ों रुपयों का कर्जा है।
शहरों की जो हालत है वो बदसूरत हो रही है, वो तो आप देख ही रहे हैं। जैसे नाले गंदगी भरी हुई है, सब्जी मंडी जैसे क्षेत्र के अंदर सड़े गले फल बिक रहे हैं, सब हो रहा है।
लोग सुनते नहीं है, साफ सफाई नहीं करते, गलियां गंदी हैं, नालियां गंदी हैं, कोई देखने वाला नहीं है, पूछने वाला नहीं है।
क्यों अधिकारी देखरेख करते हैं?
वो सुनवाई नहीं होती किसी की भी साहब। आज मेलों में जाइए आप, इस कदर गंदी हो रही है, नालियाँ सड़ रही हैं, बास आ रही है, नाले पुर रहे हैं, कोई सुनवाई नहीं किसी की।
जो चुने हुए लोगों के मन में पीड़ा होगी और उनका जो संपर्क होगा, जमीन से जुड़े हुए लोग होते हैं, चाहे वो किसी भी पार्टी के होंगे, तो वो जितना अच्छी तरह से नगर को देख सकते हैं, अपने वार्ड को देख सकते हैं, एक प्रशासक नहीं देख पाता।
जनतांत्रिक संस्थाओं की जिंदगी जनप्रतिनिधियों से ही होती है, वे जवाबदेह भी होते हैं। इन संस्थाओं के चुनावों से शायद इन्हें नया जीवन मिले।
जो लोग इलेक्शन में जीत कर वहाँ जाते हैं वो भले ही कभी भी किसी भी दर्जे के रहे हों, उनकी कुछ भी क्वालिफिकेशन रही हो, उनका बैकग्राउंड कुछ भी रहा हो, लेकिन कम से कम ये है कि उनकी जवाबदारी होती है कि जब वो सीट पे बैठ जाए तो उसको जवाबदारी को ईमानदारी से निभाएं।
क्षेत्र के लोगों को सही प्रतिनिधित्व मिलता है और वहाँ के जो वार्ड वाइज विकास हैं वो सही हो पाते हैं।
जब जब नगर पालिका जनता के द्वारा चुनी जाती है, मैं समझता हूँ वो सर्वोत्कृष्ट होती है। सर्वोत्कृष्ट इसलिए कि एक तो उसे अपने नागरिकों के बारे में ध्यान रखना पड़ता है, दूसरा उसे ये ध्यान रखना पड़ता है कि हम अपने शहर का विकास सुंदरतम दृष्टि से किस प्रकार कर सकें।
आम आदमी की भागीदारी स्वाभाविक रूप से जनप्रतिनिधियों के माध्यम से ही होती है। हम चाहेंगे कि हमारे नगरपालिका, नगर निगम, नगर पंचायत के जितने भी पदाधिकारी चुनकर आएँ, वे जनता के निकट रहते हुए जनता की आकांक्षाओं के अनुरूप काम करें।
राज्य का स्वतंत्र चुनाव आयोग इस कठिन इम्तिहान के लिए तैयार है। आयोग ने राज्य में निष्पक्ष चुनावों के लिए पूरे इंतजाम कर लिए हैं।
उनको पूरी तरह से सुरक्षा देने की व्यवस्था की गई है। वो निर्भीक होकर के अपने मताधिकार का उपयोग करें और किसी प्रकार के प्रलोभन में ना आए, सही ढंग से मतदान करें, सही प्रतिनिधियों का चयन करें, जिससे कि उनके नगर का जिस रूप में वो विकास चाहते हैं वैसा हो।
कोशिश तो यही है कि सत्ता का विकेंद्रीकरण पूरा हो और मुझे उम्मीद है इसमें हमें सफलता मिलेगी।
पंचायत और स्वायत्तशासी संस्थाओं में चुनावों का मकसद है सत्ता का विकेंद्रीकरण करना। सबसे पिछड़े तक पहुंचने का ये अभियान तभी पूरा होगा जब हम गरीब को गणेश मानकर उसे प्राथमिकता देंगे।
हालांकि नगरपालिका के चुनावों को लोकसभा और विधानसभा के चुनावों की तरह प्रचार तो नहीं मिल रहा, लेकिन अपनी तरह के देश के सबसे बड़े चुनाव होने के कारण इसके परिणाम भी उतने ही व्यापक होंगे। दस्तक के लिए मैं आरती गोस्वामी।
ऐसे मैं चल रहा हूँ पेड़ों की छाँव।
किशोर कुमार का जितना गहरा लगाव गायकी से था, उतना ही गहरा जुड़ाव था अपने गृहनगर khandwa से। बंबई की अपनी सारी व्यस्तताओं के बावजूद किसी न किसी बहाने से वे khandwa आने जाने का सिलसिला बनाए रखते थे। khandwa से उनका प्रेम इतना गहरा था कि वे अपने नाम के आगे भी khandwa वाला लगाना पसंद करते थे।
किशोर का था ये, किशोर वहीं रहना चाहता था खंडवे में, और गानों में खंडवे के बारे में हमेशा बोल देता था वो, कुछ ना कुछ खंडवे वाला कह देता था वो। किशोर कैसा था?
वो कहते थे कि साला मेरे को कहीं अपनत्व तो मिलता ही नहीं, जहाँ देखो वहाँ पैसे पैसे और पैसे। मैं चाहता हूँ कि कोई ऐसी स्थान हो कि जहाँ पर पैसा गौण हो और आत्मीय प्रेम अधिक हो। यही कारण है कि कई दफे ये इच्छा उन्होंने व्यक्त की कि मैं khandwa में बसूंगा।
करोड़ों संगीत प्रेमियों के दिलों में किशोर कुमार की शोख अदाएं और सहज गायन बसा हुआ है। हालांकि उन्होंने शास्त्रीय संगीत की शिक्षा भी ग्रहण नहीं की थी।
जीवन है मेरे गाना था, कोई हमदम न रहा, कोई सहारा न रहा, मेरा गाना था वो, हम किसी के न रहे को, तो वो था। मैं तो गाना एक्चुअली उस्तादों से सीखा था, गाना मैंने छोड़ दिया, मैं प्रोड्यूसर हो गया, छोड़ दिया। वो जो था आड़ा चौताल में था और झंझोट राग था। तो मैंने कहा, किशोर ने कहा कि मैं भी ये गाना लेता हूँ। मैंने ले ले, आड़ा चौताल, आड़ा चौताल समझता है, बोले मेरा मम्मा को समझना ही नहीं है आड़ा चौताल क्या होता है। मैंने कहा झंझोट पर राग बाग से मतलब ही नहीं। उसने बनाया, वो मेरे से ज़्यादा अच्छा चला। क्लासिकल भी गा लेता था, लेकिन विदाउट नोइंग कि वो क्लासिकल गा रहा है।
किशोर कुमार ने कोई शिक्षक के पास म्यूजिक की या रिहर्सल की, गाने की किसी की रिहर्सल नहीं करी।
He never wanted to be an actor. Actor कभी नहीं बनना चाहते थे।
तो क्या बनना चाहते थे?
Singer, maybe singing was his passion, first love. वो बोल, हमेशा बोलते थे कि एक्टिंग झूठी होती है, एक्टिंग जो है झूठी होती है, और सिंगिंग जो है, गाना दिल से निकलता है यहाँ से।
उसका सुरीलापन बहुत था, एकदम टारगेट पर बुलसाई पर तीर जैसे बैठता था, जो लोगों का नहीं है। उसके पीछे प्रैक्टिस भी कम नहीं थी, कम से कम तीस साल वो घर में प्रैक्टिस किया, तीस साल के बाद उसका नाम हुआ।
khandwa की धरती और अपने बाल सखाओं को किशोर कुमार ने मरते दम तक नहीं छोड़ा। उनकी शोहरत, पैसा और व्यस्तताएं कभी उनके और गरीब दोस्तों की चाहत के आड़े नहीं आईं। वे हमेशा उनसे उसी अंदाज में मिलते थे जैसे कि बचपन के दिनों में।
किशोर भाई ने मुझे दिल से ही अपने गले लगाया और कहा कि तू तो मेरा यार है रे, मैं दुनिया छोड़ सकता हूँ बाकी तुझे नहीं छोड़ सकता। मेरी दोस्ती को आप कृष्ण और सुदामा की दोस्ती कहो। क्या मेरा इतना प्यारा भाई था कि जिसका पूछूं मैं।
सबसे अच्छा तो उनका नेचर ही लगा। उनके अंदर दूसरे को दूसरे का दुख समझने की एक बहुत बड़ी क्षमता थी।
किशोर जी चाहते थे कि मैं एक ऑडिटोरियम khandwa में अपने माता पिता के नाम का बनवाऊं और खुद ने भी अपने पास से भी लाखों रुपए भी दिए, पर जब तक हम बनवा रहे थे, नींव से ऊपर भी काम ले गए कि तब तक अचानक वो भी इस पृथ्वी से चले गए और काम अधूरा रह गया।
हमें चाहिए कि ऑडिटोरियम के निर्माण में अपना हाथ बढ़ाएं। किशोर कुमार के सपनों को पूरा करना ही उनको सही मायने में श्रद्धांजलि होगी।
होशंगाबाद जिले के इटारसी से करीब दो किलोमीटर दूर है सोना सांवरी गांव। विकास को शहरी सीमा पर ही छोड़कर चुपचाप ताकता ये गांव देश के अन्य गांव जैसा ही है। अपने में जीता, अपने में मरता। तभी तो आठ साल से पूरा गांव एक परिवार के आतंक के साए में जी रहा था, लेकिन किसी ने लड़ने की हिम्मत नहीं दिखाई। इस परिवार ने आम लोगों का जीना मुश्किल कर ही रखा था, साथ ही गांव के सरकारी स्कूल पर भी कब्जा कर लिया था।
इस गांव के लोगों का जीवन इस प्रकार का था कि आदमी रोज जीता था, रोज मरता था, क्योंकि ये लोग जहां खड़े होते थे शराब पी करके और दहाड़ते थे। मैं ऐसा महसूस करता हूं, इसी गांव का नागरिक हूं, मैं यहीं का रहने वाला हूं। गांव की गलियां सूनी हो जाती थी, जो लोग थे अपने घर के दरवाजे बंद कर लेते थे।
उनसे कोई आदमी बोल नहीं सकता। बोल इसलिए नहीं सकता कि उनका प्रतिदिन नित्य नियम यही काम है कि हमें तो सिर्फ गुंडागर्दी करना है।
खड़ी फसलें
करके भी रखा। इसके बाद में चुनाव आ गया तो गांव वाले जनता ने मेरे से ये बोला कि भाई अभी तुम कुछ नहीं हो, इस कारण तुमने उसको बीस रोज बंद करके रखा, तो आप कुछ बन जाओगी तो कुछ करके दिखाओगी।
केसरबाई के सम्मान में गांव वालों ने उन्हें सरपंच बनाया। केसरबाई ने सबसे पहले स्कूल पर से अतिक्रमण हटाने के लिए पंचायत में प्रस्ताव पारित किया।
मेरे पास रिपोर्टें आई तो मैंने दस्तखत करके पहुंचा दिए। तो वो लोग बोलते तुमने क्या हमसे क्यों नहीं पूछा? तो मैंने कहा भाई मैं तुमसे क्यों पूछने जाती? बोले तुम आज के अलावे हमारे रिपोर्टों पर दस्तखत करोगी तो हम आपके हाथ पैर काट डालेंगे। तो मैंने कहा सुनो, हाथ पैर काट डालोगे, काट डालना, मैंने मेरा जो कर्तव्य है वो मैं करूंगी। मेरे को गांव सरपंच बनाया है।
बच्चों को परेशान करते, स्कूल को कहानी वो बना के रखा था उनने जानवर बांधने के लिए, बच्चे पढ़ नहीं पाते थे वहाँ पे, पूरा ग्राउंड उनने घेर के रखा था।
पंचायत में मीटिंग रखी। मीटिंग रखने के बाद प्रस्ताव पारित किया। प्रस्ताव पारित करने के बाद कुछ भी लगा हो, ऊपर जो तहसीलदार है, एस डी ओ पी है और एस डी एम साहब हैं, उनको कुछ भी ऐसा महसूस हुआ हो, उन्होंने भी सोचा कि भाई अब सब लोगों की ये राय है, तो उन लोगों ने भी एकदम तुरंत मतलब जैसे ही प्रस्ताव अपन ने पेश किया और उनने भी मतलब तुरंत कार्रवाई की।
जिला प्रशासन तुरंत हरकत में आया और अतिक्रमण हटाने की कार्रवाई भी हो गई, लेकिन नतीजा भुगतना पड़ा केसरबाई को जब उनके घर पर रात तीन बजे बम विस्फोट हुआ।
बम फोड़ा था मेरे घर पे,
तो कहाँ फेंका था उन्होंने बम? मतलब आप घर में ही थी उस टाइम?
मैं अंदर सो रही थी उस टाइम। रात को तीन रात को तीन बजे थे।
अच्छा, किस वक्त? रात
चुनाव के बाद में किया उसने जी, सरपंच बन गई थी।
चुनाव के बाद में जब आप सरपंच बन गई थी, तो उसके बाद फिर आपने पुलिस में जाकर रिपोर्ट करी कि आप पर हमला हुआ?
हाँ, करी थी ना रिपोर्ट। फिर तहसीलदार आए थे, एस डी एम साहब आए थे, उन लोग ने सब ने मिलकर सहयोग करके उसको हटवा दिया।
चिड़िया एका कर लें तो शेर की खाल खींच सकती हैं, इसे चरितार्थ किया सोना सांवरी के गांव वालों ने, जो अब आतंक से मुक्त होकर चैन की सांस ले रहे हैं।
गांव भी सुखी हो गया, स्कूल के बच्चे समय पे आ रहे हैं, जा रहे हैं, पढ़ाई लिखाई अच्छी हो रही है, तो बच्चों को भी राहत मिली, शिक्षकों को भी राहत मिली, गांव वालों को भी राहत मिली। इसका श्रेय केसर भाई सरपंच, शिक्षक चौरे जी एवं भूतपूर्व सरपंच सुरेंद्र भाई को देते।
भारत में स्वतंत्रता उन्नीस सौ सैंतालीस को आई। इस गांव के लोग आठ साल बाद अब महसूस करते हैं कि ये गांव अब स्वतंत्र हुआ है।
केसरबाई के साहस से गांव वालों में उत्साह है और अब आतंक राज की समाप्ति और पंचायत राज की सही मायने में स्थापना साकार हो गई है सोना सांवरी गांव में।
दस्तक का ये तीसरा अंक आपको कैसा लगा, इस पर आपके पत्रों की प्रतीक्षा रहेगी। हमारा पता है परिक्रमा द्वारा केंद्र निदेशक, दूरदर्शन केंद्र, श्यामला हिल्स, भोपाल। और अब अगले सप्ताह तक के लिए नमस्कार।